नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana digital free shiksha के YouTube चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, सीईटी क्वालिफाई का मुद्दा एक बार फिर गर्मा गया है। क्या बड़ी खबर आई है, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में बताई जाएगी। उससे पहले अगर आप भी सीईटी क्वालिफाई चाहते हैं, आप भी चाहते हैं कि दूसरे एग्जाम में जो भी कैंडिडेट क्वालिफाई है उसको बैठने का मौका मिले, तो ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाला है। तो साथियों, चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें। चलिए अब देख लेते हैं क्या है नया मुद्दा। आपको पता है सीईटी क्वालिफाई वाले जो कैंडिडेट हैं वो बार-बार नए अभियान चला रहे हैं। अब साथियों ट्विटर मुहिम और चलाई जाएगी और इसको लेकर दैनिक सवेरा ने भी मुद्दा उठाया है। पूरी खबर विस्तार से देखिएगा साथियों। हरियाणा सरकार भर्ती प्रक्रिया बदलती रहती है। इस बार ग्रुप सी और ग्रुप डी की जो भर्ती प्रक्रिया के लिए सीईटी पास होना ज़रूरी कर रखा है। अभी ग्रुप सी के लिए सीईटी हुआ है, ग्रुप डी का अभी तक नहीं हुआ है। ग्रुप सी के सीईटी के चक्कर में लगभग दो साल से नई भर्ती नहीं हुई है। ग्रुप सी का जो सीईटी रिजल्ट आए काफ़ी दिन हो चुके हैं, मगर जब सरकार ने सीईटी पॉलिसी घोषित की थी उसमें प्रावधान किया था कि पदों की कैटेगरी के अनुसार जो चार गुना उम्मीदवारों को बुलाया जाएगा दूसरे एग्जाम के लिए। इसका मतलब यह है कि अगर किसी के सीईटी में ज़्यादा अंक हैं तो सिर्फ टॉप चार गुना उम्मीदवारों को ही मुख्य परीक्षा में बैठने का मौका मिलेगा, मगर तब उम्मीदवारों को इसकी ज़्यादा जानकारी नहीं थी। अब साथियों जब रिजल्ट घोषित हुआ लगभग आधे उम्मीदवार ही पास हो पाए हैं, ज़्यादातर के बहुत कम अंक आए हैं, तो सरकार की शर्त का असर दिखाई देने लगा। सीईटी परीक्षा होने से पहले ही, यानी कि साथियों ये बात भी उठाई गई है कि सीईटी जो एग्ज़ाम हुआ था उससे पहले ही उम्मीदवारों ने मांग करनी शुरू कर दी थी कि सीईटी में जो पास हो जाए उसे मुख्य परीक्षा में बैठने का अवसर दिया जाए, यानी कि सीईटी क्वालिफाई नेचर हो। जैसे एच टेट की परीक्षा होती है ऐसे ही सीईटी को क्वालिफाई नेचर किया जाए। और इसको लेकर जो सभी जिला उपायुक्तों के माध्यम से सरकार को ज्ञापन भेजे गए थे सीईटी की क्वालिफाई नेचर बनाने के लिए। दैनिक सवेरा ने भी मुख्यमंत्री मनोहर लाल से इन उम्मीदवारों की यह मांग पूछी थी, वे सीईटी को क्वालिफाई नेचर बनाने की मांग कर रहे हैं, मगर मुख्यमंत्री जी ने दो टुक कह दिया था कि पदों की संख्या का चार गुना को ही लिखित परीक्षा में बुलाया जाएगा। अब ग्रुप सी के बत्तीस हजार पदों पर विज्ञापन जारी हो चुका है, आवेदन भरने शुरू हो चुके हैं। इसलिए अब उम्मीदवारों और कोचिंग सेंटर संचालकों और ऑनलाइन जो कोचिंग देने वाले या यूट्यूबर्स ने 24 अप्रैल यानी कि आज साथियों सुबह 9 बजे से 5 बजे तक ट्विटर पर मुहिम चलाने का फैसला किया है। और सबसे अच्छी बात यह है कि दैनिक सवेरा ने भी इसको मुहिम को आगे बढ़ाया है ये न्यूज़ जारी करके साथियों, तो ये भी एक अच्छी बात है। और इसमें साथियों ये भी देखिए, जो मुख्य बात है वो देखिए, कि गलियारे में इसकी खूब चर्चा हो रही है। वैसे प्रदेश में बेरोजगारी है, तैयारी कर अगर युवाओं ने जनरल कैटेगरी में न्यूनतम 50 और आरक्षित में 40 फीसदी अंक प्राप्त कर लिए हैं तो उन सभी को ग्रुप सी के पदों के लिए होने वाली परीक्षा में मौका दिया जाए तो जो हो सकता है कि मुख्य परीक्षा में बेहतर अंक प्राप्त कर लें, किसी कारणवश सीईटी में अच्छे पर अंक नहीं कर पाए हों। वैसे भी आईटीआई होल्डर्स ने हाईकोर्ट में केस दायर किया है साथियों, कल इसके ऊपर भी हम वीडियो बना चुके हैं। सीईटी में उन्होंने जो अलग से पाँच या दस का ग्रेस मांगा है, हाईकोर्ट ने कहा है कि इसके ऊपर एचएससी ही फैसला करेगा। तो साथियों, इसमें सीईटी क्वालिफाई की मांग किसी भी तरीके से युवाओं की गलत नहीं है और इस को लेकर ये न्यूज़ जारी की गई है। अब क्या जो ट्विटर अभियान रहेगा और कैसे उसमें प्रोसेस रहेगा वो भी देख लीजिए साथियों। सीईटी क्वालिफाई का जो अभियान है वो नौ से पाँच बजे तक चलेगा आज, और इसमें सीएमओ हरियाणा, एमएल खट्टर, जो भी साथियों टैग बताए गए हैं इन सभी को आपको टैग करना है, या आप किसी भी बड़े टीचर का रीट्वीट कर सकते हैं साथियों, जो ट्वीट है वो रीट्वीट कर सकते हैं और ख़ुद भी अगर ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करोगे तो अच्छा रहेगा। तो इस अभियान में बढ़ चढ़ कर सभी साथी भाग लें। ऐसे ही और भर्तियों से रिलेटेड जो भी जानकारी होगी वो हमारे चैनल पर रेगुलर आप तक पहुंचाई जाएगी। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।